जय श्रीमन नारायण दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आज जानते हैं कि घर की किस दिशा में तुलसी का पौधा लगाना चाहिए, जिससे कि हमारे जीवन में हमारे परिवार वालों के ऊपर कुछ भी अनिष्ट होने से बचा जा सके। हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे को पवित्र और पूजनीय माना गया है। मान्यता है कि इनमें माँ लक्ष्मी का वास होता है। vastushastra के अनुसार जिस घर में रोज तुलसी के पौधे की पूजा की जाती है, जल दिया जाता है, शाम को दीपक लगाया जाता है, वहाँ पर माँ लक्ष्मी का वास होता है। vastushastra में दिशा और जगह, इन दोनों चीज़ों पर बहुत जोर दिया गया है। घर में रखी हुई कोई भी चीज़ सकारात्मक परिणाम तभी देती है, तभी वो हमें शुभ फल देती है जब उसे सही दिशा में सही जगह पर रखा जाता है। तुलसी के पौधे की पूजा करने से माँ लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा सदा ही लोगों के ऊपर बनी रहती है जो उस घर में रहते हैं। लेकिन vastushastra में तुलसी के पौधे को रखने के कई नियम बताए गए हैं। इनका पालन करने पर घर की आर्थिक स्थिति में सुधार होता है और जीवन भर तिजोरी में धन की कभी भी कोई भी कमी नहीं होती है। साथ ही अनिष्टकारी शक्तियां भी इस घर से हमेशा ही दूर रहती हैं। जो लोग वीडियो देख रहे हैं, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। सबसे पहले बात करते हैं कि किस दिशा में तुलसी का पौधा नहीं लगाना चाहिए। वास्तु में कहा गया है कि तुलसी के पौधे को कभी भी घर की छत पर नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि तुलसी को निर्जन या फिर खाली स्थान पर रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। दूसरी बात यह भी है कि सूरज की तेज किरणों से तुलसी का पौधा मुरझा सकता है, सूख सकता है। अगर कोई ऐसा करता है तो ऐसा करने से उस व्यक्ति को अशुभ परिणामों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि सूखी हुई तुलसी अशुभ परिणाम देती है, अशुभ फल देती है। तो ऐसा करने से आप बचें। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुछ व्यक्तियों की कुंडली में बुध का जो संबंध है वो धन से होता है। ऐसे लोग अगर तुलसी के पौधे को छत पर रखते हैं तो व्यक्ति आर्थिक हानि का सामना उसको करना पड़ सकता है। कहते हैं कि जिन घरों में तुलसी का पौधा छत पर रखा जाता है वहां पर चिड़िया या फिर कबूतर घोंसला बना लेते हैं। ये बुरे केतु की निशानी और उनके लक्षण हैं। इसके अलावा ऐसा भी कहा जाता है कि तुलसी के पौधे को घर की छत पर रखा जाए तो घर की उत्तर दिशा से चींटियां निकलनी शुरू हो जाती हैं और ये लाल रंग की चींटियां अगर हों तो ये बेहद ही अशुभ माना जाता है। घर और परिवार वालों के लिए ये बात बिल्कुल भी शुभ नहीं होती है, इसलिए आप तुलसी के पौधे को छत पर रखने से ज़रूर से बचें। vastushastra के अनुसार तुलसी का पौधा पूरब दिशा में भी नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति को व्यापार में हानि होती है, परिवार पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। तुलसी के पौधे को दक्षिण या फिर दक्षिण पश्चिम दिशा में भी आपको रखने से परहेज करना चाहिए। ये वो दिशाएं हैं जिनमें आपको तुलसी का पौधा बिल्कुल भी नहीं रखना है। अब बात कर लेते हैं कि तुलसी के पौधे को किस दिन लगाएं और किस दिशा में लगाना चाहिए। तुलसी के पौधे को घर की उत्तर दिशा में लगाना उत्तम रहता है। अगर उत्तर दिशा में आपका लगाना संभव ना हो तो आप इसको ईशान कोण में लगा सकते हैं। इससे घर में सुख समृद्धि का वास होता है। वहीं तुलसी का पौधा अगर आप गुरुवार के दिन लगा रहे हैं तो ये बेहद ही शुभ माना जाता है। इससे भगवान विष्णु की कृपा भी प्राप्त होती है। वहीं अगर आप इस पौधे को शनिवार के दिन लगा रहे हैं तो ऐसा करने से व्यक्ति की आर्थिक तंगी दूर होती है। तो आप इन दोनों ही दिनों पर तुलसी का पौधा अपने घर में लगा सकते हैं। आप कोशिश करें कि तुलसी के पौधे को घर के आंगन में लगाएं ताकि आपके घर से कोई भी जाए तो तुलसी को प्रणाम करके जाए, छू करके जाए, आए तो भी उसको प्रणाम करे, तो ये बेहद ही शुभ माना जाता है। कोई अगर घर से बाहर जा रहा है तो उसके साथ में कुछ भी अनिष्ट नहीं घटेगा। अगर वो तुलसी माता को स्पर्श करके घर से निकलता है, उनके दर्शन करके निकलता है, ये बेहद ही शुभ माना जाता है। तो तुलसी को हमेशा ही ऐसे स्थान पर रखें जहाँ पर आपके घर के लोग उसको आते जाते उसके दर्शन कर सकें, उसको देख सकें। ये जानकारी यहीं तक ही, उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। और अगर आपने भी तुलसी का पौधा अपने घर में रखा है तो उसकी दिशा आप ज़रूर से निश्चित कर लेंगे और आप उसको सही दिशा में सही जगह पर उसको लगाएंगे, तभी आपको शुभ परिणाम देखने को मिलेंगे। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों।